Hello friends, welcome back to my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो मैंने उड़द की दाल के जो टुकड़े निकलते ना, उनको भिगो करके रात भर रख दिया था। कम से कम बारह घंटे तो रखना ही रहता है। उसके बाद अच्छे से बिल्कुल बारीक पीस लिया था मिक्सी में। और ये देखिए जो मसाले हैं मैं आपको दिखाती हूँ। ये है पापड़ खारा जो रहता है, तो पापड़ में तो ये पापड़ खारा जाता ही है, मीठा सोडा नहीं है, पापड़ खारा है। ये हींग और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और कुछ पूरा जीरा था। और ये है हरी मिर्च को बारीक कर लिया था। हरी मिर्च का पेस्ट अच्छा रहता है, इसमें टेस्ट अच्छा आता है, लेकिन कुछ मैं लाल मिर्च भी डाल रही हूँ। तो देखिए मैं अपने अकॉर्डिंग डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और ये काली मिर्च और लौंग का जो बना रखा था पाउडर, वो पाउडर ऐड कर दिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सभी चीज़ों को। और बहुत अच्छे से फेंटना है इसको, अगर आप हाथ से फेंटे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इस तरह से पूरा अच्छे से फेंटने के बाद में एक प्लास्टिक की सीट या कुछ भी प्लास्टिक का ले ले, उस पर सरसों का तेल या नॉर्मल आप जो खाने में यूज़ करते वो तेल भी लेकर के अच्छे से पूरे में फैला लेंगे। उसके बाद चम्मच से इस पेस्ट को थोड़ा थोड़ा करके आप चाहे तो फैला ले या फिर थोड़ा थोड़ा हाथ से ही जैसे पहले रेवड़िया वो बनाते थे ना छोटी वाली, इस तरह से आप बना सकते हैं छोटा छोटा करके। तो इन पापड़ को आप या तो फ्राई करके स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं या फिर इसकी सब्जी भी बना सकते हैं। मैं वैसे तो सब्जी बनाने के लिए ही कर रही थी। तो बस देखिए मैंने पूरे में अच्छे से सरसों का जो तेल था वो फैला लिया है। जितनी जगह ज़रूरत होगी उस हिसाब से फिर बाद में और फैला लेंगे, पर एक बार को मैंने इतना डाल दिया है। और देखिए इस तरह से चम्मच की मदद से मैं इसमें डालते हुए फैलाते जा रही थी। तो कुछ तो पापड़ मैंने छोटे छोटे से बनाए थे और कुछ मैंने बड़े बड़े बनाए हैं। वो बाद में वैसे भी सिकोड़ कर छोटे हो ही जाते हैं। और मैं इसको सब्जी बनाने के लिए यूज़ करूँगी। तो देखिए इनको हल्का सा फ्राई करके बारीक कर लेते हैं और मसाला बना के फिर सब्जी बनाएँगे तो काफ़ी टेस्टी सब्जी बनती है। तो मैं कभी आपको वो भी दिखाऊँगी रेसिपी, लेकिन अभी ये देखिए तो इस तरह से पापड़ बनाने और काफ़ी अच्छे से बन जाता है। ज़्यादा जैसे पहले हम लोगों के दादी या नानी लोग पापड़ बनाते थे, मैंने तो देखा है मेरे दादी सा और बुआ सा, मम्मी, ये सभी लोग पापड़ बनाते थे तो काफ़ी मेहनत लगती थी उन पापड़ों में। और हमारे यहाँ उड़द के ही पापड़ बनाए जाते थे। और पहले का तो मैंने बचपन में देखा था, कई बार क्या होता था कि कई बार क्या पहले यही था सबके कि आज मेरे घर पापड़ बन रहे हैं तो दो चार दिन उसके घर ही सभी लोग फटाफट से अपना पूरा घर का जो भी रे, रेगुलर काम रहता है वो ख़त्म करके फिर जिसके घर पापड़ बनाने होते थे उसके घर अपना बेलन और चकलोटा उसका अलग आता है चकला और बेलन पापड़ के लिए, तो वो अपना लेकर के फिर जाते थे। और पूरा दिन वहाँ पर फिर वही पापड़ बनाना, पापड़ का आटा उस रहता था उसको बनाना, उसको कूटना, काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसेस रहता था, फिर वो पापड़ सब एक एक पापड़ अपने घर भी लेकर के जाते। एंड में जैसे सारा दिन काम हो गया, उसके बाद एक पापड़ अपने घर लेकर के हर लेडी जाती थी। इस तरह से रहता था। काफ़ी मज़ा भी आता था। और जैसे आज मेरे घर बन गए, कल उसके घर बनेंगे, इस तरह से सबके यहाँ पापड़ बनाए जाते थे। फिर पापड़ियों का भी यही सीज़न रहता था। और फिर आज इसके पापड़ियाँ बन रही है, कल उसके बन रही है, सेवैयाँ बनाई जाती थी। मतलब सर्दी का पूरा सीज़न आप समझ लीजिए कि पापड़ पापड़ी बनाने में ही लेडीज़ का टाइम निकल जाया करता था और काफ़ी इंजॉय भी होता था तो बहुत अच्छा लगता था, मज़ा भी आता और ये देखिए पापड़ सूख कर रेडी हो चुके हैं और एकदम देखिए ना मोटे हैं ना पतले हैं, इस टाइप के पापड़ हैं तो इनको अब हम फ्राई करके सब्ज़ी बना सकते हैं या स्नैक्स के रूप में भी आप खा सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगते हैं। मैं इसे सब्ज़ी बनाने के लिए यूज़ करने वाली हूँ, ठीक है, कभी इच्छा हो जाए तो आप इस तरह से भी खा सकते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं, ज़रूर आप बनाइएगा और मुझे बताइएगा आपको कैसे लगे। इस टाइप के पापड़ का बहुत सा यूज़ होता है, आप करके ज़रूर देखिएगा, मेहनत भी बहुत कम लगती है। Thank for watching.